कि अब बुद्वाइब रुचों कैसे हैं आप सर्थ उम्मीद करता हूं आप अपने जगह पे सेफ होंगे जैसे कोरोना वारिस की मिज़े से हमें अभी घरों में ही रहे ना है अभी ऐसा कोई ओर नहीं आया कि हम घर से बाहर निकलें तो आज हम करने जा रही हैं कशा कीविएस का पाठ दो जिसका नाम है नीहा का जनम दिन और उसका एक सब टोपिक है जिसका नाम है खुसबू आये मन ललचाए अच्छा क्या आप मेरे पी बिताओगे जब कहीं भी कोई खाना पक रहा है हल्वा बन रहा है तो क्या हम सुगंद लेकर इसको पहचान लेते है है और किसरे दोरा नी या है अपने नाक के दोअट चाहिए हमारी ग्यानिंद्री है और में से एक है इस यह बताओ हमने कल जो किया था उसमें कौन सी प्रत्फचान के ठीक है कई चीज़े जू है हम सुनकर देख कर छू कर चक कर और सूंग हर पहचान सकते हैं है इन से जो हमारा जो ज्ञान है वो इसमें व्रिधी होती है तो आज हम करेंगे खुस्बू आये मन लल्चाए ठीक है तो उमीद है आपके पास बुक होंगी अगर नहीं है तो कोई बात नहीं हम यहां से पड़ रहे हैं बुक में से ही पड़ेंगे तो आप उसको ध्यान से स त्यार हो गया है अब नीतु दिदी ने खाना बनाया है और वह खाना त्यार हो गया है यह खाना मेज पर लगा रही थी उसकी चूडियों की जो है खन-खन की आवाज आ रही थी और विन्या भाईया ने यह आवाज सुनी तो किसे सुनी कानों से येस किसे सुनी कानों से दीदी बोली विने खुब पहचाना तुमने यह बिल्कुल मेरी चूडियों की ही आवाज ती तो देखो विने ने कैसे पहचान लिया अपने कानों के द्वारा विने भाईया देख नहीं सकते हैं दिव्यांग है वो ठीक है तो उन्होंने अपनी ज्यानेंद्री जो है कान के तरह के दवारा चीजों को उनको सुनकर वो पहचान रही हैं निभाने में आज बहुत से चीजें थी और उनमे से खु़शबू हारी थी तभी जोती ने कहा दीदी क्या आपने हलवा बनाया है और उसकी दीदी उसको जवाब सुनकर हैरान हो जाती है कि ये क्या आपको कैसे पता चला कि मैंने हलवा बनाया है तब ही वो क्या कहती है निहा ने कहा हाँ दीदी जोती बोली हलवे की बहुत अच्छी खुश्बू आ रही है जब हल्वा बनाते हैं हम भी कहीं जैसे हमारे स्कूल में भी बनता है मिड्डे मिल में तो उसकी खुस्बुस से ही बच्चे पहचान लेते हैं कि आज उनके मध्याहन भोजन में क्या बना है ठीक है तो क्यों सी गया निंद्रिया प्रियोग करते हैं वो नाग का ठीक है नाग से हम सूञ कर पहचान सकते हैं कि आज क्या खाना बना है पिंखी ने कहां सूञने की बात पर याद आया कि हमारा मोगली भी सब चीजों को सूञ कर पहचान लेता है कौन मुगली कौन है बता सकते आप हाँ चित्र में जैसा दिखाई दे रहा है मोगली उसके छोटे से कुट्टे का नाम है इसका नाम है छोटे से कुट्टे का नाम जो है वो क्या है मोगली ठीक है अब हमने देखा है जो कुट्टे होते हैं वो सारा दिन सुंगते रहते हैं ला वो कहीं कोई ऐसी चीज है तो उसको वो सुंग कर पहचान सकते हैं अच्छा, आपने फिल्मों में तो देखा ही होगा, कई बार फिल्मों में जो पुलिस है, वो कुट्टे लेकर जाती है, और वो किसलिए लेकर जाती है, ताकि वो सूंग कर के कहीं कोई क्या रखा है, वो उसको पहचान ले, कुट्टे की जो ग्यानिंद्री है, सूंगने की वो क्षमता इंसानों से बहुत ज़्यादा होती है, तो आगे हैसमें, पिंकी के प्यारे कुट्टे का नाम मोगली है, मोगली ऐसा जानवर है, जो बीना बोले ही अपनी भावनाओं को व्यक्त करता है, ठिक है, तो ये हमारा जो खुश्बू आये, मन दल्चाय टोपिक यह पर समाथ होता है, इसके जो प्रसन बनते हैं, वो शब आपने कोपी में नोट करने है, ठिक है, मैं एक एक करके पढ़ रहा हूं, आप उसको नोट करिए, और उसको सोल करने की कोशिज कीजिए, अगर आपको भी कुछ समझ ना आए, कोई प्रोगलम नहीं, मैं हो ना, ठिक आपको अपने घर से ही सारा कुछ सोल करके देंगे, ठिक है, आपने अपनी कोपी में वो नोट डाउन करना है, और उसको अच्छे से लर्न भी करना है, पहला परसन है, मोगली और किस किस चीजों को सूंग कर पहचानता होगा, हमने बताना है, कि मोगली जो है, कुट्ते का नाम है, और कुट्ता किन किन चीजों को सूंग कर पहचान सकता है, उनमें से आपको दो या तीन के नाम बताने है, जो अगला परसन है, क्या आपके पास भी कोई पालतू जानवर है, है कोई, हाँ, अगर है, तो उसका नाम लिखें, ठिक है, अगला जो परसन है, कि जब उ बूभ लगती है तो वह कैसे अपनी भूब को व्यक्त करता है जैसे कुते होते हैं जो अपने पाऊ में लिपड़ जाते हैं है рnell कुकू करने लगते हैं तो आपके पास भी जो जानवर है आपको बताना है कि वो किस प्रकार खाना जब उसको भूग लगती है किस प्रकार वह है खाने के लिए आपको कहता है तीसरा जो प्रसन है चोथा वह हमारे प्रती प्यार कैसे जताता है जो आपके पास जन्वर है उसका बिताना है कि वह कैसे प्यार चताता है उसकी बाद जो हमारा प्रसन है जब तुम घर से बाहर जाते हो जब हम घर से कहीं बाहर जाते हैं तो वह कैसे रियक्ट करता है यानि कि आपके साथ कैसा बाहर करता है आपके पाउं में पड़ता है या और अजनवी व्यक्ति आता है अजनवी मतलम जिसको अमारे जो जानवर है वो नहीं जानते तो वह जानवर उसके साथ कैसा व्यवहार करते हैं तो आज के लिए हमारा जो टोपिक था खुसलू आये मन दल्चाए वो यहीं पर समाफ्थ होता है अगली वीडियो में हम अगली या नेंदरी के बारे में करेंगे जिसका नाम है छूना ठीक है